अब हम बात करेंगे splash activity के बारे में। splash activity क्या होती है, कैसे बनती है, कहाँ काम आती है। तो splash activity जो होती है ना, उसको बेसिकली बोलते हैं एक लॉन्चर एक्टिविटी। यानी कि जब आप एप्लीकेशन को लॉन्च करते हो अपनी एप्लीकेशन को, तो सबसे पहले एक आपको कुछ सेकंड्स के लिए एक स्क्रीन विजिबल होती है जिसपे बेसिकली आपका एप्लीकेशन का लोगो हो सकता है, आपके एप्लीकेशन का नाम हो जाता है और एप्लीकेशन का वर्जन बोल सकते हैं अपन। मतलब बहुत ही कम चीज़ें होती हैं जो आपकी एप्लीकेशन को बताती हैं, आपके यूज़र को बताती हैं कि आपकी एप्लीकेशन का क्या लोगो है, क्या नाम है उसका, है ना। उस तरीके से एक पॉपअप अपने को विजिबल होता है कुछ सेकंड्स के लिए, उसके बाद वो हट जाता है और आपकी जो मेन एक्टिविटी या डिफ़ॉल्ट एक्टिविटी जो भी होती है वो वहाँ पे विजिबल हो जाती है। तो ये कैसे बनती है इसके बारे में चलिए बात करते हैं। तो सबसे पहले अपने कोड के ऊपर आएंगे अपन, और यहाँ पे अपने को बाय डिफ़ॉल्ट जो Android Studio है वो मेन एक्टिविटी प्रोवाइड करता है बेसिक सी। तो जिसमें एक बार एप्लीकेशन को रन करके दिखाता हूँ आपको कि हमारे पास कोई भी फ्लैश एक्टिविटी या कोई splash activity मतलब कुछ भी शो नहीं कर रहा। बाय डिफॉल्ट वो अपनी मेन एक्टिविटी लॉन्च हो जाती है। तो एक बार छोटा सा रेफरेंस के लिए अपन यहाँ पे एक टेक्स्ट व्यू ऐड करते हैं मेन एक्टिविटी के ऊपर, कि अपने को पता चले कि भाई ये हाँ मेन एक्टिविटी हमारी कॉल हो रही है। तो इसका टेक्स्ट वो है अपन लिख देंगे मेन एक्टिविटी, और इसकी जो साइज़ है वो भी हम थोड़ी सी बड़ी कर देंगे ताकि अपने को दिखेगा अच्छे से। टेक्स्ट साइज है वो 20 SP कर देते हैं एंड इसका अलाइनमेंट है वो अपन सेंटर में कर देते हैं। तो सेंटर इन पेरेंट को अपन ट्रू कर देंगे, ठीक है। इतना काम अपना हो गया, यानी कि अपने को देखना UI के अंदर अपने को यहाँ पे शो कर रहा है और एप्लीकेशन अपन रन भी कर लेते हैं एक बार, ताकि अपना जो नाम है वो एप्लीकेशन डिवाइस के अंदर भी शो करना स्टार्ट कर देगा। ये देखिए अपनी मेन एक्टिविटी यहाँ पे आ चुकी है, ठीक है। अब बात करते हैं नई splash activity अपन कैसे बनाएंगे। तो splash activity के लिए अपने को एक नया पेज ही बनाना पड़ेगा बेसिकली, तो उसको एक्टिविटी अपन बोलते हैं। तो यहाँ से अपन राइट क्लिक करेंगे अपने पैकेज नेम के ऊपर और न्यू पे क्लिक करके, और इधर जब नीचे आएंगे तो अपने को यहाँ पे एक एक्टिविटी का ऑप्शन मिलेगा। अब एक्टिविटी के अंदर भी अपने को कुछ ना कुछ बेसिक टेम्पलेट्स दे रखे हैं, वो टेम्पलेट्स में से अपने को कौन सा चूज करना है, ये एम्प्टी व्यूज एक्टिविटी का। इस पर जैसे अपन क्लिक करेंगे तो अपने को एक विंडो ओपन हो जाएगी जिसमें अपने को उसका नाम देना है कि आप क्या नाम रखना चाहते हो। तो मैंने एक्टिविटी अपने पास ऑलरेडी बनी पड़ी है तो इसलिए इसके आगे टू लग गया है। तो अपने को इसका नाम रख देना है splash activity, splash activity. और XML file का नाम है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे चेंज हो चुका है, एक्टिविटी अंडरस्कोर स्प्लैश। नीचे अपने को एक चेक बॉक्स दे रखा है लॉन्चर एक्टिविटी का। अब लॉन्च मैंने स्टार्टिंग में बताया था आपको कि splash activity वो एक लॉन्चर एक्टिविटी ही होती है, मतलब वो जब आप एप्लीकेशन लॉन्च करोगे तो उस टाइम पे वो विजिबल होनी है। तो अब एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले इसको एक बार मैं कैंसिल करता हूँ। एक मैनिफेस्ट फाइल के अंदर मैं आपको चल के दिखाता हूँ कि यहाँ पे जो आपका इंटेंट फिल्टर होता है वो कैसे होता है और कैसे काम करता है।
फिलहाल के लिए क्या हो रखा है कि आपकी मैन एक्टिविटी है ना, ये देखिए यहाँ पे डिक्लेरेशन मैन एक्टिविटी का दिख रहा होगा आपको। ये जो मैन एक्टिविटी का डिक्लेरेशन है इसके अंदर एक इंटेंट फिल्टर का टैग लिखा हुआ है। इसमें क्या क्या है, एक्शन आपके ये मैन एक्टिविटी की तरह काम करेगा। कैटेगरी क्या है इसकी, लॉन्चर कैटेगरी है, यानी कि मैन एक्टिविटी जो है वही आपका लॉन्चिंग का काम कर रही है और वही आपका एज ए डिफॉल्ट सेट हो रखी है। लेकिन अपने को नहीं, अपने को सेपरेट एक splash screen बनानी है, तो अपन कैसे बनाएंगे, तो दोबारा वही काम करते हैं अपना एक्टिविटी और एम्प्टी व्यूज एक्टिविटी, और यहाँ पे अपन नाम लिखेंगे इसका splash activity, splash activity, okay. और XML का नाम वो अपने आप चेंज हो चुका है। लॉन्चर एक्टिविटी का पूछ रहा है अपने को, तो अपन यस, अपन लॉन्चर एक्टिविटी ही एक बना रहे हैं, तो इसको अपन चेक कर देंगे। ध्यान रखना, हर एक्टिविटी जब आप नई एक्टिविटी बनाओगे इन फ्यूचर, तो हर एक्टिविटी को लॉन्चर एक्टिविटी नहीं बनाना है, क्योंकि वो हर एक्टिविटी लॉन्चर एक्टिविटी नहीं बन सकती है आपकी। अदरवाइज क्या होगा कि सारी जितने भी आपने स्प्लैश थोड़ी बना देंगे हम, splash screen एक ही होती है एप्लीकेशन की। तो लॉन्चर एक्टिविटी बना दिया अपन ने इसको, और पैकेज नेम हम इसी में रखना चाहते हैं, लैंग्वेज इसकी कोटलिन रखना चाहते हैं। यहाँ पे अपन ने इसको फिनिश कर दिया। यहाँ पे कुछ बोल रहा है अपने को, changes have been made in this, yes, इसको अपन कर देंगे यस लोकल फाइल। ये आपको पूछ भी सकता है, नहीं पूछ सकता। अभी मेरे केस में इसने पूछा है तो कोई दिक्कत नहीं है, मैंने इसको यस कर दिया। अब बात करते हैं splash screen के ऊपर क्या काम अपने को करना है। अब splash screen जैसे मान लीजिए, अब मैं तो सबसे पहले आपको लेके चलता हूँ मैनिफेस्ट फाइल के ऊपर दोबारा से। इतनी देर तक अपने पास एक ही एक्टिविटी थी, मैन एक्टिविटी, ये वाली, और इसका डिक्लेरेशन क्या था, इसका डिक्लेरेशन था एज ए लॉन्चर कैटेगरी, मतलब इसकी जो कैटेगरी थी वो एज ए लॉन्चर थी, है ना। तो अपन ने splash screen अलग से अपनी सेपरेट बना ली है, तो उसका कैटेगरी अपने आप आ गया ना, लॉन्चर कैटेगरी। तो मैन एक्टिविटी को अब ये लॉन्चर रखने की जरूरत नहीं है। मैन एक्टिविटी को अपन अब क्या करेंगे, इसको डिफॉल्ट कर देंगे, इसको अपन इसकी कैटेगरी वो डिफॉल्ट कर देंगे, यानी कि लॉन्चिंग होने के बाद में हमारी मैन एक्टिविटी वो आ जाए। ओके, अब एक बार क्या करते हैं, अपनी स्क्रीन को, अपनी एप्लीकेशन को लॉन्च करते हैं, रन करते हैं। एप्लीकेशन को एक बार रन करते हैं तो अपने पास कौन सी एक्टिविटी दोबारा पहले ओपन होती है वो देखते हैं। You can see हमारे पास splash screen आई है, मे बी इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हमारे को मैन एक्टिविटी का जो टेक्स्ट है वो यहाँ पे विजिबल नहीं हो रहा। That means studio ने हमारा क्या किया है कि यहाँ से इंटेंट फिल्टर को रीड किया है इसने, और इंटेंट फिल्टर को रीड करने के बाद इसको पता चला है कि हाँ splash activity जो है वो आपकी एज ए लॉन्चर काम करेगी, मैन एक्टिविटी जो है वो आपकी एज ए डिफॉल्ट काम करेगी। तो लॉन्चर इसने दिखा दिया। मैं एक छोटा सा ये भी कर देता हूँ, जैसे मैन एक्टिविटी पे अपने एक टेक्स्ट लिखा था, वही टेक्स्ट मैं कॉपी करके स्प्लैश पे भी डाल देता हूँ।
स्प्लैश पे डालने के बाद में ये लीजिए छोटा सा एक एरर आएगा क्योंकि कांस्टेंट लेआउट हम यूज कर रहे हैं। तो कांस्टेंट लेआउट के लिए आपको मैंने बताया था स्टार्टिंग में कि हमको इसको बाउंड करना पड़ेगा हर एज पे ले जाके, यानी कि हर साइड पे इसको टेक्स्ट को बाउंड करना पड़ेगा। तो ये लीजिए मैं इसको चारों तरफ बाउंड कर देता हूँ और इसको टॉप एज पे भी बाउंड कर देते हैं, तो ये सेंटर में आ जाएगा अपने पास। अब इसका नाम क्या है, splash activity, ठीक है। अब रन करते हैं। अब अपने को डिफ्रेंशिएट पता चल जाएगा कि क्या डिफरेंस है, कौन सी एक्टिविटी अपनी लॉन्च हो रही है। You can see splash screen अपनी वो लॉन्च हो रही है लेकिन आगे नहीं जा रही है। अपने को क्या करना है कि कुछ सेकंड्स के लिए ही तो दिखाना है इसको, उसके बाद में हमें मेन एक्टिविटी पे लेके जाना है यूजर को। तो क्या करेंगे हम, splash activity का जो बैकएंड कोड है यानी कि इसका जो कोटलिन कोड है उसको ओपन करेंगे और यहाँ पे एक छोटी सी कंडीशन लगाएंगे कि हमारी जो एक्टिविटी जैसे splash screen है वो कॉल हो जाए, उसके बाद हम हमारी मेन एक्टिविटी पे लॉन्च मतलब रेफर हो जाए डायरेक्टली। तो यहाँ पे अपन क्या करेंगे, अब दूसरी एक्टिविटी पे हमें जाने के लिए क्या होता है ना कि एक सिंटेक्स का हमें कॉल करना पड़ता है, उस सिंटेक्स को हम बोलते हैं स्टार्ट एक्टिविटी, ठीक है। तो हम सबसे पहले एक इंटेंट क्रिएट करेंगे यहाँ पे, और इंटेंट क्या होता है ना कि इंटेंट एक ब्रिज का काम करता है। एक एक्टिविटी से दूसरी एक्टिविटी पे जाने के लिए हमको एक ब्रिज मिलता है ना, तो मतलब जैसे कोई तो आप कुछ तो रेफरेंस चाहिए ना एक एक्टिविटी से दूसरी एक्टिविटी जाने के लिए, तो उसको बोलते हैं इंटेंट। तो अब इंटेंट का अपन सबसे पहले एक वेरिएबल बनाएंगे यहाँ पे, वेल इंटेंट, एंड इसके अंदर इक्वल्स टू इंटेंट, और इसकी जो क्लास होगी उसके अंदर हमें क्या क्या पास करना है, उसके हमें अंदर पास करना है। देखना कुछ चीज़ें आपको यहाँ पे रेफरेंस दिखा रखा है, कुछ सजेशंस आपको दे रखे हैं। आपको जो करना वो क्या है कि हमें तो एक एक्टिविटी से दूसरी एक्टिविटी पे जाना है, तो हम ये वाला जो सेकंड लास्ट है इसको हम यूज करेंगे। सबसे पहले कॉन्टेक्स्ट और उसके बाद कोमा और उसके बाद क्लास। क्लास कौन सी, जिस एक्टिविटी पे हमको जाना है उसकी क्लास का रेफरेंस हमें यहाँ पे देना है। तो सबसे पहले कॉन्टेक्स्ट हम देंगे यहाँ पे, this context पास कर देंगे इसी एक्टिविटी का, यानी कि splash activity का। Then comma, कौन सी एक्टिविटी पे हमको जाना है, हमको जाना है मेन एक्टिविटी पे। तो यहाँ पे लिखेंगे मेन एक्टिविटी डॉट, और यहाँ पे मतलब क्लास का डिक्लेरेशन करना है, तो डबल कॉलन एंड क्लास, इस तरीके से हमको इसका डिक्लेरेशन करना है यहाँ पे कि हमें कौन सी क्लास का नाम देना है। Then क्या होगा, इस इंटेंट को अब हमको स्टार्ट एक्टिविटी का एक फंक्शन है उसमें पास कर देना है। तो स्टार्ट एक्टिविटी और इसके अंदर इस इंटेंट को हमें पास कर देना है, सिंपल। बस इतना काम अपना हो गया। अब क्या होगा, आपकी splash activity भी कॉल होगी और उसके बाद तुरंत आपका ये वाला फंक्शन कॉल हो जाएगा। ये फंक्शन जैसे कॉल होगा तो आपको क्या होगा कि मेन एक्टिविटी लॉन्च हो जाएगी। इसको मैं दोबारा रन करके दिखाता हूँ आपको।
आपने देखा कि splash activity भी आया और मेन एक्टिविटी भी आया, लेकिन काफ़ी फास्टली splash activity वो आपका मूव कर गया, तो आपको पता भी नहीं चला कि क्या मतलब आया था, क्या टेक्स्ट आया था यहाँ पे, है ना। तो इसको थोड़ा सा डिले करेंगे अपन, और डिले कैसे करेंगे उसके लिए अपने एक क्लास होती है हैंडलर। और हैंडलर क्या करता है ना आपका कि मतलब आपने कोई टास्क एग्जीक्यूट करना मान लीजिए, तो उस टास्क को आप कितना देर से आप उसको मतलब रन करना चाहते हैं, एग्जीक्यूट करना चाहते हैं, तो आप हैंडलर के थ्रू उस चीज़ को थोड़ा सा डिले करके आप उसको एग्जीक्यूट कर सकते हैं थ्रेड के अंदर, ठीक है। तो उसको कैसे हम लिखेंगे यहाँ पे, तो ये सबसे पहले हैंडलर की क्लास को कॉल करेंगे, हैंडलर, यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज करेंगे और looper dot main looper, okay, and then bracket के बाहर आके अपन लिखेंगे पोस्ट डिलेड। दो चीज़ें अपने पास, post and post delayed. Post डालेंगे तो इसका मतलब तो तुरंत का तुरंत ही आपका उसी लूपर के अंदर और आपका जो फंक्शन है वो कॉल हो जाएगा। थोड़ा सा डिले करना चाहते हैं अपन तो लिखेंगे पोस्ट डिलेड। पोस्ट डिलेड जैसे लिखेंगे तो यहाँ पे अपने को एक तो इसका जो फंक्शन है वो लिखना है रनेबल, एंड इसके बाद ब्रैकेट्स के बाहर आके अपने को लिखना है इसका टाइम आउट। जैसे मान लीजिए मैं 2 सेकंड रखता हूँ तो 2000 मिली सेकेंड्स में लिख दूंगा इसको मैं। अब अपने पास एक फंक्शन है यहाँ पे रनेबल का, इस फंक्शन के अंदर हमको ये वाला अपना जो कोड है उठा के डाल देना है। यानी कि इसका क्या मतलब हुआ कि सबसे पहले अपना एक हैंडलर कॉल होगा यहाँ पे और वो 2 सेकंड बाद में अपना इस टास्क को एग्जीक्यूट कर देगा, यानी कि इस कोड को एग्जीक्यूट कर देगा। तो सबसे पहले एक बार रन करते हैं, आपको रन करके मैं दिखाता हूँ कि कैसे 2 सेकंड तक होल्ड किया splash activity ने, then उसके बाद में मेन एक्टिविटी पे जाके चला गया वो। इसको मान लीजिए अगर मैं बढ़ा देता हूँ, 5 सेकंड कर देता हूँ, ये मैंने 5 सेकंड कर दिया। अब इसको रन करते हैं तो रन करने के बाद में 5 सेकंड तक होल्ड करेगा और ये फिर मेन एक्टिविटी पे चला जाएगा। ओके, इस तरीके से ये काम करता है आपका। और अब मान लीजिए कि splash activity पे आप अपने एप्लीकेशन का एक लोगो लगाना चाहते हो, तो लोगो कैसे लगाओगे, यहाँ पे एक इमेज व्यू लगाओगे आप, इमेज व्यू और रैप कंटेंट इसकी हाइट विड्थ रख देंगे अपन, और यहाँ पे अपन लिखेंगे सोर्स SRC। Source में क्या लिखेंगे अपन, जैसे मान लीजिए आपके पास कोई लोगो है नहीं फिलहाल, तो जो अपने को android प्रोवाइड करता है वही अपन यहाँ पे यूज कर लेंगे, लॉन्चर वाला, IC launcher लोगो आ गया अपने पास। और अब इसकी पोजीशन अपने को सेट करनी है, तो पोजीशन है वो या तो आप कोड के थ्रू लिख सकते हो या फिर यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो, सॉरी स्ट्रेच कर सकते हो। तो स्ट्रेच करने के लिए मैं आपको दिखाता हूँ स्ट्रेच कैसे करोगे आप। इस वाले एज को पकड़ेंगे और इसके साथ में मैच कर देंगे, इस वाले को पकड़ के इधर स्ट्रेच कर देंगे इसको, तो ये सेंटर में आ गया, मतलब हॉरिजॉन्टली ये सेंटर में फिट हो चुका है। अब अपने को वर्टिकली करना है, तो वर्टिकली अगर हम इसको बॉटम टू बॉटम कर देंगे तो क्या करेगा ये splash activity के जो नाम है इसको भी अपन ने बॉटम टू बॉटम कर रखा है, तो ये कहीं ना कहीं इसके ऊपर ओवरलैप करना स्टार्ट कर देगा। तो इसके लिए अपन क्या करेंगे, इसका जो होगा इसके साथ में हम इसको अटैच कर देंगे, मतलब इसके साथ इसके अटैच करेंगे अपन, तो ये क्या है कि इसके जस्ट थोड़ा सा ऊपर आ जाएगा। और अगर मान लीजिए इसको ये वाली जो एज है वो बच गई है, है ना, देखना 3 डॉट है वो ब्लू हो चुके हैं, 1 है वो व्हाइट अभी तक, क्योंकि ये बच गया है। इसको मैं जैसे ऊपर अटैच करूंगा तो इसके पास एक इतनी विंडो है वो कवर हो गई, और इस विंडो के बाद ये यहाँ पे सेंटर में आएगा। जैसे मैं आपको दिखा भी देता हूँ, ये देखना, ये मतलब इतने विंडो के अंदर इसका इसने सेंटर पकड़ लिया है, क्योंकि इसको हमने चारों तरफ से यहाँ यहाँ से स्ट्रेच किया है। तो लेकिन हमें यह नहीं करना है, हमें सिर्फ splash activity के जस्ट ऊपर इस आइकन को शो करना है। तो मैंने कंट्रोल सेट कर दिया और इतना काम अपना काफ़ी है। अब दोबारा से एप्लीकेशन को रन करते हैं अपन अपने डिवाइस के अंदर, एंड you can see कि हमारा आइकन और हमारा जो नाम है वो यहाँ पे 5 सेकंड के लिए विजिबल हो रहा है। उसके बाद हमारी मेन एक्टिविटी वो लॉन्च हो रही है। तो इस तरीके से जो अपनी splash activity है वो बनती है, splash screen बनती है। इसको और भी अच्छे अट्रैक्टिव यूआई के अंदर अपन कन्वर्ट कर सकते हैं इन फ्यूचर। तो I hope कि ये वाला जो कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया होगा, कैसे हम splash screen बनाते हैं, क्या इसका यूज होता है और कितने सेकंड्स के लिए मान लो वो दिखना चाहिए और इस तरीके से वो काम करता है। So thank you so much for the watching and keep subscribe and keep like the video.